2016 में यूएस Diplomats जो क्यूबा देश की राजधानी हवाना में स्टेशन थे, रहने लग रहे थे, उन्हें अजीबोगरीब सिम्टम्स होने लगे। उन्हें कुछ अजीब सी आवाजें सुनाई देने लगी और बहुत ही टेढ़े मेढ़े से फिजिकल सेंसेशंस देखने को मिले। कईयों ने कहा उनको मेमोरी लॉस हो रहा है, कईयों ने कहा उन्हें ढंग से सुनाई नहीं दे रहा है, कुछ को चक्कर आने लगे, कुछ को उल्टी जैसा होने लगा। इस डिजीज को नाम दिया गया Havana Syndrome. और कमाल की बात यह थी कि ये सिर्फ Diplomats और इंटेलिजेंस ऑफिसर्स को ये चीजें होने लग रही थी, आम जनता में से किसी को भी ये सिम्टम्स नहीं थे। इस चीज को लेकर एक नई डिबेट खड़ी हुई कि क्या कोई यहां पर दुश्मन देश अमेरिका का डायरेक्टेड एनर्जी वेपन्स का इस्तेमाल करने लग रहा है, एक नई तरीके के कोई हथियार बना लिए हैं जिनका इस्तेमाल किया जा रहा है यूएस Diplomats के खिलाफ। लेकिन जनवरी 2022 के असेसमेंट ने बताया कि यह लाइकली नहीं है कि कोई फॉरेन इन्वॉल्वमेंट है यहां पर। Havana Syndrome के पीछे क्या मिस्टीरियस चीज है फिर ये टाइम ही बताएगा। पसंद आया वीडियो, सब्सक्राइब का बटन दबाइए नीचे। बहुत बहुत।